लोग सीखेंगे कि कल के दिन bank nifty और निफ्टी के कौन से ऑप्शन में बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा और आज के दिन जो पैसा डबल वाला ट्रेड हम लोगों को मिला हुआ था उसके पीछे का टाइम एनालिसिस का लॉजिक क्या है। तो ये सभी बातों को इस वीडियो में सीखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty और निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने निफ्टी का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो आज के दिन मार्केट गैप अप के साथ ओपन होगा। इनिशियली मार्केट में बायर लोगों ने ताकत आजमाइश की, लेकिन ऊपर की साइड में मार्केट ने रेजिस्टेंस ले लिया और वहाँ से जो स्ट्रॉन्ग सेलिंग हम लोगों को देखने को मिली, मार्केट को एक बेस लेवल तक नीचे लेके आई है। तो यहाँ पर मार्केट में clear cut negative sentiment develop हो रहा है, मार्केट में सेलर लोग हावी है, ये हम लोगों को आज के सिंगल कैंडल एनालिसिस से क्लियर कट पता चल रहा है। अभी साइकोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम लोग देखेंगे तो सेलर साइड की तरफ मार्केट बढ़ने की आशंका यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो हम लोग क्या करेंगे, कल के दिन ये जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल यहाँ पर ब्रेक मिल चुका है उसके ब्रेकआउट का इंतजार करेंगे। तो सबसे पहले हम लोगों को डेली चार्ट के ऊपर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल को ड्रॉ करना पड़ेगा। ये जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल हम लोगों को मिल रहा है वो निकल करके आ रहा है उन्नीस हज़ार तीन सौ छियासठ का। अगर कल के दिन मार्केट इस लेवल के नीचे निकलता है तो उस केस में हम लोग उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास का जो पुट है वो उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास के पुट को यहाँ पर बाय करेंगे। उसका जो स्टॉप लॉस निकल के आएगा यहाँ पे 25 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस हम लोगों के लिए सफिशिएंट रहेगा। और नीचे की साइड में अपना जो टारगेट है ये वाला ओपनिंग लेवल हमारा टारगेट है। ये टारगेट कितना निकल करके आ रहा है मुझे वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, तो बाकी लोगों को भी टारगेट के बारे में पता चलेगा। अभी देख लेते हैं कि 15 मिनट चार्ट के ऊपर किस तरीके का मोमेंटम हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल चुका है। आज के फ्री वाले चैनल में मैंने आपको अपडेट कर दिया हुआ था कि मार्केट में जो है वो बड़ा सेलिंग का मोमेंटम हम लोगों को कब देखने को मिलेगा। बारह अड़तालीस के और तीन तीस के बीच में हम लोगों को ओवरऑल डाउन ट्रेंड रहने वाला है। जैसा मैंने टाइम एनालिसिस में आपको यहाँ पर बताया हुआ था उसी तरीके का एग्जैक्ट मोमेंटम हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिला और अच्छा खासा वन साइडेड डाउन मोमेंटम हुआ। ये जो टाइम एनालिसिस का कंसेप्ट है, यूनिक कंसेप्ट है, YOUTUBE के ऊपर आपको इसके ज़्यादा कुछ कंटेंट नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये मैंने खुद से डेवलप किया हुआ थ्योरी है। अगर इसको आपको कुछ ज़्यादा सीखना है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो को लाइक आने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट आने चाहिए, तभी हम लोग इसके बारे में और डिस्कशन करके डिटेल में एनालिसिस करना सीखेंगे। अभी यहाँ पर आप देखोगे तो कंटिन्यूस एक डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हम लोगों को जो मैंने हाई प्रोबेबिलिटी वाला ट्रेड बताया हुआ था वही हाई प्रोबेबिलिटी वाला एक ट्रेड यहाँ पर बन रहा है। दूसरा नेक्स्ट ट्रेड हम लोगों को कब मिलेगा, जब मार्केट इस लेवल के करीब कहीं पे ओपनिंग के बाद आ जाएगा तो यहाँ से मार्केट रिवर्स होने की प्रोबेबिलिटी रहेगी। उस केस में हम लोग उन्नीस हज़ार चार सौ पचास का जो पुट है वो उन्नीस हज़ार चार सौ पचास के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। इसका जो नीचे के साइड में टारगेट वाला लेवल निकल करके आ रहा है ये वाला लेवल है और स्टॉप लॉस यहाँ पे दोबारा 25 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस हमारे लिए सफिशिएंट रहेगा। ये भी एकदम हाई प्रोबेबिलिटी वाला ट्रेड निकल करके आ रहा है। मार्केट मान लो कि इस जोन के बजाय बड़ा गैप अप या गैप डाउन होता है तो इमीडिएटली कोई भी ट्रेड मत कीजिए, पहले प्राइस एक्शन बनने दीजिए। प्राइस एक्शन के बाद ओपन इंटरेस्ट का डेटा हम लोग देखेंगे और जैसे हाई प्रोबेबिलिटी अपॉर्चुनिटी आ जाएगा ये वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है।
अभी देख लेते हैं कि bank nifty हम लोगों को क्या इंडिकेट कर रहा है और कहाँ पे बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो bank nifty में क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर अच्छा खासा सेलिंग का अपॉर्चुनिटी बन चुका है और मार्केट में ये जो पैटर्न बनाया हुआ है, इस पैटर्न में वोलेटिलिटी हम लोगों को क्लियर कट इंडिकेट हो रहा है। इसके पीछे का रीज़न क्या है, पहले साइकोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से उसको समझने की कोशिश करते हैं। एक दिन पहले अच्छे खासे बायर फोर्स के साथ मार्केट क्लोज हो चुका था। इसी मोमेंटम की वजह से मार्केट गैप अप के साथ ओपन हो गया, लेकिन ऊपर की साइड में जो हमारा रेजिस्टेंस लेवल है, मार्केट जैसे उस रेजिस्टेंस लेवल के करीब भी पहुंचा तो वहां से इमीडिएट सेलिंग स्टार्ट हो गई मार्केट में और ये सेलिंग ने हम लोगों को एक डिसीजन पॉइंट के ऊपर लेकर आ चुके हैं। अगर आप देखोगे तो मार्केट जब भी एक बुलिश कैंडल बनाता है तो उसका जो क्लोज रहता है वो क्लोज बहुत ही क्रूशियल रहता है। हम लोग कब बोल सकते हैं कि मार्केट में अभी नेगेटिव सेंटीमेंट डेवलप हो चुका है? पहला जब मार्केट इस क्लोज के नीचे आना स्टार्ट हो जाता है और ज़्यादा कंफर्मेशन हम लोगों को लो ब्रेक होने के बाद मिलता है। तो अभी ये बहुत बड़ा कैंडल है, मतलब यहाँ पर अच्छे खासे बाइंग के पोजीशन मंथली एक्सपायरी में बने रहेंगे। अभी ये इसमें देखने वाली बात ये रहेगी कि इसमें से कितने लोग यहाँ पर मार्केट में एवरेजिंग करके या फिर होल्ड करके मार्केट को ऊपर रखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मार्केट को नीचे आना इतना आसान नहीं है जितना आप समझ रहे हो, क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़े क्वांटिटी के साथ बाहर लोगों का एंट्री अभी भी दिखाई दे रहा है। तो कल के दिन मार्केट इस लेवल के नीचे आ जाता है तो ये हमारे लिए क्रूशियल सपोर्ट वाला जोन ब्रेकआउट हो जाएगा और इसके नीचे हम लोगों को अच्छा अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगा। अगर आप आज के दिन का क्लोजिंग देखेंगे तो एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर पॉइंट के ऊपर मतलब चौवालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल के करीब का क्लोजिंग हम लोगों को मिल चुका है। यहाँ पर अगर आज के दिन का क्लोज हम लोगों को चौवालीस हज़ार पाँच सौ के नीचे बोन मिल जाता तो मैं यहाँ पर कंफर्म नेगेटिव सेंटीमेंट को आपको आ, आपको बता देता, लेकिन यहाँ पर मार्केट ने क्रूशियल पॉइंट के ऊपर लाकर क्लोज करके रख दिया है। मतलब मार्केट में अभी भी एक उम्मीद, एक होप, एक <clears throat> एक आशा बाकी है कि मार्केट कल के दिन यहाँ पर सस्टेन हो सकता है। तो कल के दिन अगर मार्केट यहाँ पर सस्टेन नहीं होता और इस लेवल के नीचे आ जाता है तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी हम लोगों को मिलेगा। तो हम लोग विद द कंफर्मेशन इसमें ट्रेड करना प्रेफर करेंगे। तो हम लोग वेट करेंगे कि मार्केट इस लेवल का नीचे आ जाए। चौवालीस हज़ार चार सौ तैंतीस के नीचे अगर मार्केट आता है तो उस केस में हम लोग चौवालीस हज़ार चार सौ का जो पुट है वो चौवालीस हज़ार चार सौ के पुट को यहाँ पर बाय करना प्रेफर करेंगे। इसको बाय करने के बाद स्टॉप लॉस साठ से सत्तर पॉइंट का ऊपर का लगा देंगे। ये सफिशिएंट स्टॉप लॉस रहेगा और नीचे के साइड में हमारा जो टारगेट आएगा वो मिनिमम वन एस टू टू के रिस्क रिवॉर्ड रेशियो वाला, मतलब डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट के बीच में टारगेट आप यहाँ पर रख सकते हो। ये हाई प्रोबेबिलिटी वाला ट्रेड रहेगा। अभी इंट्राडे में अगर आप जाते हो तो इंट्राडे में आपको दिखाई देगा मार्केट में क्लियर कट नेगेटिव सेंटीमेंट है। जिस तरीके का अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिला हुआ था उसका जो ऑलमोस्ट 50 परसेंट का रिट्रेसमेंट मार्केट में कर दिया है। तो ये 50 परसेंट का रिट्रेसमेंट जो रहता है वो बहुत ही क्रूशियल रहता है। जो लोगों को फिबोनाची के बारे में कुछ भी डाउट रहेगा कि फिबोनाची रिट्रेसमेंट को कैसे यूज करना है, तो आपके जो भी कुछ डाउट रहेंगे मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता दीजिए, तो आने वाले वीडियो में हम लोग उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो फिबोनाची नंबर होते हैं वो नेचुरल सीक्वेंस से आते हैं। फिबोनाची नंबर के बारे में बहुत सारे लोगों को पता रहेगा, जो नए हैं उनको ज़्यादा कुछ पता नहीं रहेगा।
तो ये फिबोनाची में एक तरीके से कैलकुलेट किया जाता है कि जब भी एक ट्रेंडी मोमेंटम आता है उसके बाद जो करेक्टिव फेज आता है, ये करेक्टिव फेज का मैक्सिमम रिट्रेसमेंट 51 50% से लेकर 61% के जोन में किया जाता है। तो यहाँ से मार्केट बाउंस बैक देने की हाई प्रोबेबिलिटी रहती है अगर ये ट्रेंड एकदम स्ट्रॉन्ग रहता है तो। तो अभी मार्केट ने ऑलमोस्ट 50% का रिट्रेसमेंट दे दिया है और 61% का लेवल अप्रोक्सीमेटली यहाँ पर आ जा आ सकता है। तो यहाँ पर हम लोगों को देखना पड़ेगा कि मार्केट किस तरीके का बिहेवियर देता है। जैसा मैंने आपको बताया हुआ है, इस लेवल के नीचे अगर मार्केट आता है तो अप्रोक्सीमेटली इस जोन तक मार्केट नीचे के साइड में आ सकता है। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन निकल करके आ रहा है। तो ये हमारा डाउन साइड का टारगेट रहेगा। मतलब मार्केट अगर चौवालीस हज़ार चार सौ तैंतीस के लेवल को ब्रेक करता है तो इस लेवल को ब्रेक करने के बाद मार्केट में नीचे की साइड में आप लोगों को एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिलेगा। नीचे की साइड में चौवालीस हज़ार दो सौ का जो लेवल है, ये चौवालीस हज़ार दो सौ का लेवल नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर निकल के आएगा। तो इस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, चौवालीस हज़ार चार सौ का जो पुट है वो चौवालीस हज़ार चार सौ के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं और इसको बाय करने के बाद ये वाले टारगेट तक आप यहाँ पर होल्ड करके रख सकते हो। कल के दिन मैं क्या करूँगा, कल के दिन सॉरी आज रात को अगर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आते हैं तो मैं अपना टाइम एनालिसिस जो है वो आज रात के दिन ही आपको मतलब कल का मार्केट चालू होने से पहले अपने इस फ्री वाले चैनल में अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है कि मार्केट कब बुलिश और कब बेरिश हो सकता है। ये टाइम एनालिसिस से आपको पता चलेगा। ये वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.